राजस्थान की राजनीति में अशोक गहलोत की धूर विरोधी माने जाने वाली कांग्रेस की पूर्व विधायक Divya Maderna को कांग्रेस ने राष्ट्र सचिव नियुक्त किया है। गौरतलब है कि गहलोत के गृह ज़िले जोधपुर की औसिया विधानसभा से विधायक रही Divya Maderna की गहलोत से पुरानी अदावत रही है। नमस्कार, मैं हूँ शेख जूही, आप देख रहे हैं The Nagari News. दरअसल दिव्या के दादा परसराम मदेरना को दरकिनार कर अशोक गहलोत को पहली बार मुख्यमंत्री बनाया गया था। मदेरना परिवार इसके लिए गहलोत को जिम्मेदार मानता रहा है। वहीं Divya Maderna का परिवार हमेशा कहता भी रहा है कि वो कांग्रेस आलाकमान के साथ है, किसी गुट में शामिल नहीं है। लेकिन Divya Maderna पूर्व सीएम अशोक गहलोत को ही अपने दादा के मुख्यमंत्री नहीं बनने के लिए जिम्मेदार मानती है। हालाँकि उन्होंने खुलकर ये कभी नहीं कहा, लेकिन जोधपुर की राजनीति में अशोक गहलोत को चुनौती मदेरना परिवार से मिलती रही है। विधायक रहते हुए Divya Maderna गहलोत सरकार को निशाने पर लेती रही। बता दूँ, Divya Maderna और दानिश अबरार को कांग्रेस का राष्ट्रीय सचिव बनाया गया है। Dheeraj Gurjar को एक बार फिर राष्ट्रीय सचिव बनाया गया है, जबकि विजय जांगीड़ को सचिव बनाया गया है। दिव्या को जम्मू कश्मीर और लद्दाख, Dheeraj Gurjar को उत्तर प्रदेश और दानिश अबरार को दिल्ली में सह प्रभारी की ज़िम्मेदारी भी दी गई है। इसके अलावा राजस्थान में भी सह प्रभारी के रूप में चिरंजीव राव, ऋत्विक माकवान और पूनम पासवान को ज़िम्मेदारी दी गई है। दरअसल Dheeraj Gurjar पहले भी कांग्रेस में राष्ट्र सचिव थे, उन्हें दोबारा राष्ट्र सचिव बनाया गया है, जबकि सवाई माधोपुर से विधायक रहे दानिश अबरार और ओसिया से विधायक रही Divya Maderna को पहली बार एआईसीसी में राष्ट्रीय सचिव बनाया गया है। अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के महासचिव के सी वेणुगोपाल द्वारा जारी आदेश के मुताबिक Dheeraj Gurjar को उत्तर प्रदेश में सह प्रभारी और Divya Maderna को जम्मू कश्मीर और लद्दाख में सह प्रभारी की ज़िम्मेदारी दी गई है। तमाम खबरों के लिए देखते रहिए The Nagari News. शुक्रिया।